हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स आज की वीडियो में हम देवी मैया के लिए और गणगौर माता के लिए ड्रेस बनाएंगे। तो सबसे पहले मैंने ये कपड़ा ले लिया है और मेरी जो मूर्ति है जिसकी मुझे ड्रेस बनानी है उसकी जो चौड़ाई है वो दो इंच है, तो मैंने तीन इंच का कपड़ा ये ले लिया है, तीन इंच चौड़ा। लंबाई आप अपने हिसाब से ले लें जितना आपको घेरा बनाना है। और पहले मैं दोनों साइड से फोल्ड कर दूंगी इसको। और जो ये ड्रेस मैं बनाऊंगी ये सिलाई मशीन का यूज नहीं करूंगी, इसमें सुई धागे से ही बनाऊंगी मैं। और आप सेम मेथड से ही पार्वती मैया की, दुर्गा मैया की, सरस्वती मैया की सब ड्रेस इसी तरह से बना सकते हैं। तो सबसे पहले मैं ये लहंगा बनाऊंगी मैया का। यहाँ पर मैंने दोनों तरफ से फोल्ड कर लिया है। अब मैं एक लेस लूंगी, ये मैंने लेस ले ली है जो कि मैं नीचे की तरफ लगाऊंगी। जहाँ जो हमारा लहंगा बनेगा उसका नीचे बॉर्डर पार्ट बन जाएगा ये। तो इस तरह से बॉर्डर बनाने के लिए मैं पहले ही ये लेस लगा लूंगी। देखिए इस तरह से आप पूरी नीचे नीचे पूरी किनारी पर ये लेस लगा लें। आप ये लेस मशीन से भी लगा सकते हैं और मैं यहाँ पर सुई धागे से लगाऊंगी। इसके बाद हम सुई से मोटे मोटे से यहाँ पर देखिए इस तरह से स्टिचिंग करेंगे हम। ये हम रफली स्टिचिंग करेंगे इस तरह से, ताकि इसमें चुन्नटें पड़ जाएं, क्योंकि हम इसको वैसे सिलाई से चुन्नटें नहीं डालेंगे इसमें। इस तरह से बहुत अच्छी सी चुन्नटें पड़ जाएंगी, क्योंकि मुझे जो घेरा लेना है ये सिर्फ दो इंच का ही लेना है। मैं गणगौर मैया के लिए बना रही हूँ और मेरी गणगौर मैया और जो शेरों वाली मैया है इनकी दोनों की ही चौड़ाई दो से ढाई इंच तक है, तो मुझे बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं लेना है। अब मैं इसको पूरे धागे से इस तरह से इकट्ठा कर दूंगी। देखिए कितनी अच्छी सी चुन्नटें बन जाएंगी ये। और यहाँ पर मैं सिर्फ इतना घेरा रखूंगी कि ये दो इंच का रहे। तो इस तरह से हम यहाँ से चौड़ाई ऊपर से दो इंच की ही रखेंगे और इस पे मैं गोटा ले लूंगी और वो गोटा लगा दूंगी। तो देखिए आप माप लें, माप के अकॉर्डिंग ही लें आप इसको। तो यहाँ पर मैंने माप लिया है और अब ये गोटा मैं यहाँ पर थोड़ा सा छोड़ के देखिए इस तरह से नीचे की तरफ इसको सील दूंगी। मैंने जो लंबाई चौड़ाई ली है ये तीन इंच इसीलिए ली है ताकि जो सिलाई करेंगे और जो ऊपर से फोल्ड होगा उसमें एक इंच चला जाएगा, तो भी हमारा जो लहंगा रहेगा उसकी चौड़ाई दो इंच की रहेगी, लंबाई जो उसकी रहेगी। और इस तरह से हम इसको सील देंगे, क्योंकि ये जो गोटा है यही पीछे की तरफ बंध जाएगा, तो इसलिए मैंने यहाँ पर गोटा ले लिया है। आप यहाँ पर डोरी भी ले सकते हैं या इसी कपड़े की आप लेस बना लें। अब इसके बाद जो ये ऊपर का पोर्शन बच गया इसको मैं इस तरह से फोल्ड कर दूंगी और पीछे की तरफ सिलाई लगा दूंगी ताकि थोड़ी फिनिशिंग दिखाई दे यहाँ पे। तो इस तरह से आप इसको काट भी सकते हैं, लेकिन मैं इसको फोल्ड कर दूंगी यहाँ से।
फोल्ड करने के बाद फिनिशिंग अच्छी लगेगी इसकी इस तरह से। तो देखिए हमारा लहंगा बन गया है। अब ये जब आप पीछे की तरफ बांधेंगे ऐसे ऐसे ये लहंगा बन जाएगा और इसको पीछे की तरफ इस तरह से बांध देंगे। तो फ्रेंड्स ये जो लहंगा है ये आप गणगौर मैया को भी पहना सकते हैं, दुर्गा मैया को भी पहना सकते हैं, पार्वती मैया को भी पहना सकते हैं। जिस भी मैया के लिए आपको पोशाक बनानी है आप इस तरह से पोशाक बना सकते हैं। अब हम कपड़े का एक छोटा सा टुकड़ा लेंगे और इसके चारों तरफ हम ये गोटा लगा देंगे। इसको हम लहंगे के ऊपर मैया को उड़ाने के लिए यूज करेंगे और चुनरी हम अलग से बनाएंगे। ये पटका टाइप में बनेगा हमारा। तो इस तरह से हम चारों तरफ इसके ये गोटा लगा देंगे। ये गोटा लगाने के लिए हम पहले थोड़ा सा कपड़े को फोल्ड करेंगे। जो गोटे के नीचे हमने जो कपड़ा लिया है इसको थोड़ा फोल्ड करते हुए फिर हम गोटा लगाएंगे। आप यहाँ पर कोई लेस भी ले सकते हैं, मैंने यहाँ पर गोटा लिया है। जब भी आप इस तरह की पोशाक बनाएं तो बस आप थोड़ा सा माप का ख्याल रखें कि जिसके लिए भी आप ये ड्रेस बना रहे हैं उस मूर्ति का आप अच्छे से माप ले लें कि उसकी लंबाई कितनी होगी और चौड़ाई कितनी होगी, उसके अकॉर्डिंग ही आप पोशाक बनाएं। तो देखिए पटका बन गया है और मैंने एक एक्स्ट्रा पटका बना लिया है। तो यहाँ पर ये, ये मैं ईसर जी को पहनाऊंगी एक पटका और एक मैं गणगौर जी को पहनाऊंगी। तो इस तरह से मैंने गणगौर और ईसर जी के लिए बना लिया है। अब मेरे पास ये चुनरी का कपड़ा है, चुनरी बनाने के लिए मैंने ये कपड़ा लिया है। तो इससे मैं चुनरी बनाऊंगी। देखिए पहले मैं इसको थोड़ा सा काट लूंगी अच्छे से, जो एक्स्ट्रा है वो मैं काट के बिल्कुल बराबर बराबर कर लूंगी चारों तरफ से इसको। चुनरी के लिए आप थोड़ा सा पतला कपड़ा लें तो ज़्यादा अच्छी बनती है, अगर नेट का कपड़ा हो तो और भी अच्छी बनेगी। और ये मैं किनारी लगा दूंगी इस पर, मेरे पास ये किनारी है तो इसको थोड़ा सा ऐसे फोल्ड करते हुए मैं इस ये इधर आगे से भी फोल्ड कर लूंगी और साइडों से भी थोड़ा फोल्ड कर लूंगी। और अभी मैं इस तरह से इस पर किनारी लगा दूंगी। ये किनारी मैं चारों तरफ लगाऊंगी। तो देखिए इस तरह से थोड़ा थोड़ा फोल्ड करते हुए हम किनारी लगाएंगे। यहाँ पर आपके पास अगर कोई और किनारी हो तो आप वो लगा सकते हैं, किसी भी डिजाइन की किनारी लगाएंगे अच्छी लगेगी, या कोई लेस भी आप लगा सकते हैं। तो इस तरह से देखिए मैंने चुनरी के चारों तरफ किनारी लगा ली है और ये बहुत ही सुंदर लग रही है। देखिए अब मैं इस पर गोटा लगाऊंगी, क्योंकि मैंने लहंगे में भी गोटे का ही इस्तेमाल किया है तो यहाँ पर भी मैं गोटा लगा दूंगी, क्योंकि मैं इसको थोड़ा जयपुरी वाला सा लुक दूंगी। और ये मेरे पास थोड़े स्टोन रखे हुए हैं तो यहाँ पर मैं स्टोन भी लगा दूंगी चुनरी में चारों तरफ, मतलब कहीं कहीं पर स्टोन लगा दूंगी। तो यहाँ पर मैं इनको पेस्ट करूंगी, सिलूंगी नहीं। ये मैंने गोटे के जो फूल लिए हैं उनको पेस्ट कर दिया है।
अब मैं चुनरी पर कहीं कहीं पर ये जो स्टोन लिए हैं मैंने, ये स्टोन लगा दूंगी। तो इस तरह से हमारी ये चुनरी तैयार हो जाएगी। फ्रेंड्स, ये चुनरी तैयार होकर बहुत ही सुंदर लगेगी और ये ड्रेस जब आप पहनाओगे तो मैया रानी के ऊपर ये ड्रेस बहुत अच्छी लगेगी। आप एक बार बना के जरूर देखना। देखो कितनी सुंदर चुन्नी बनी है ये, और इस तरह से ये पोशाक बहुत ही सुंदर बनेगी। फ्रेंड्स, इस तरह से बहुत ही कम समय में आप गणगौर माता के लिए और दुर्गा मैया के लिए पोशाक बना सकते हैं। आपको पोशाक कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल my Pacific wall को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।